दोस्तों MIUI 11 Special Theme वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और यहाँ पर मैं जो Theme लेकर आया हूँ यह अपने आप में एक बहुत ही कमाल की Transparent Theme है साथ में आपको यहाँ पर Dark Mode का सपोर्ट देखने को मिलता है और साथ में यहाँ पर आपको Locked Screen पर काफी कमाल का लुक देखने को मिलता है तो इस Theme को कैसे डाउनलूड करना है कैसे अपलाई करना है इसी के बात करते हैं इस वीडियो में सब्सक्राइब कीजिए डिजिटल अप्तार चैनल को और बैल आइकन को यू प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मिल सके मेरी वीडियोज के अपडेट सबसे पहले तो दोस्तों अगर आप इस तरह की ट्रांस्पेरेंट थीम में इंट्रेस्टेड हैं तो ये थीम आपको MI थीम पर सर्च करने से आसानी से मिल जाएगी तो इस थीम का नाम elegant pure है और इसे आप आसानी से download और apply कर सकते हैं इसका link भी मेरे description में दे दिया है apply करने के बाद आपको home screen पर इस तरह का look देखने को मिलता है और अगर आपका dark mode on है तो dial pad और messaging में आपको dark look देखने को मिलेगा यहां पर हम dark mode को अभी off कर दे रहे हैं फिर देखते हैं इसका default look कैसा देखने को मिलता है तो यहां पर transparent सा status bar आपको देखने को मिल जाता है काफी cool सा home screen wallpaper देखने को मिल जाता है अब देखते हैं डाइल पैड में आपको white background देखने को मिलेगा और बिल्कुल ही change look मिलेगा आपको इसी तरह से messaging में और settings में जाने पर आपको different से आपको icons देखने को मिलें काफी default से तो काफी better look है यहां पर और अगर हम बात करें lock screen की तो lock screen पर आपको यह wallpaper और साफ में यहां पर अगर आप उपर से नीचे swipe करते हैं तो control panel देखी जाता है तो यहां control panel पर यह काफी सारी option मिल जाते है weather info देखने को मिल जाती है media control है battery का visualization है volume control है काफी सारी step tracker है काफी सारी option मिल जाते है आपको और left side में flashlight right side में camera का option swipe up करने पर unlock तो यही कुछ थे इस theme के features और इसी तरह के amazing videos देखने के लिए आप इस video के end screen से मेरे कुछ और भी videos देख सकते हैं तो आज की video में दोस्तों बस सतना ही अगर यह video आपको पसंद आया है तो इस video को like कर दीजे, share कर दीजे और अगर अभी तक आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया है तो channel को भी subscribe कर लिजे क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के video लेके आता रहता हूँ